नमस्कार, जय हिंद प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। तो फाइनली कक्षा 11वीं का आप लोग का अर्धवार्षिक पॉलिटेक्निक साइंस का पूरा असली पेपर 100% असली वाला पेपर लेके आ चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हो आप लोग का पेपर कॉपी दोनों देखने को मिलेगा। आप लोग का पूरा का पूरा रियल पेपर लेके आ चुके हैं, आपको 100% पूरा रियल पेपर है। यहाँ पर देख लो कक्षा 12वीं का भी है राजनीति शास्त्र का, और आप लोग का कक्षा 11वीं का। इस वीडियो में कक्षा 11वीं का फुल सोल्यूशन लेके आ चुके हैं आप लोग को। उससे पहले देख लो पूरा कॉपी आप लोग को देखने को मिलेगी, क्योंकि आपके परीक्षा हॉल में यही पेपर कॉपी देखने को मिलेंगे, जो कि आप लोग को हल करना होगा, ठीक ना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ये TOPPERSMARTSTUDY, आपको यहाँ पर किसी भी प्लेटफॉर्म पर सर्च कर लेना है TOPPERSMARTSTUDY, वहाँ पे ये चैनल दिखेगा आप लोग को, वहाँ पर जाकर ज्वाइन हो जाना है। टेलीग्राम पर भी चल जाना है, वहाँ पे जाने के बाद आप लोग को वहाँ पे ज्वाइन हो जाना है। नोट्स, पीडीएफ, टाइटल, आप लोग को यहाँ पर पीडीएफ के लिए और सवाल जवाब के लिए, पेपर सॉल्यूशन के लिए, नोट्स के लिए, परीक्षा की तैयारी के लिए, और आप मुझे एसएमएस भी कर सकते हैं, ठीक ना। ये सारे चीज़ आप लोग को उपलब्ध है, यहाँ पर कोई चार्ज नहीं लगेगा। तो यहाँ पर चलिएगा, हम जो है यहाँ पर राजनीति शास्त्र का फुल सॉल्यूशन के साथ प्रोवाइड कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग का देख सकते हो, आप लोग का 80 पूर्णांक होने वाला है। यहाँ पर सेट ए तीन हॉर्स का समय रहेगा। पूरा का पूरा निर्देश को आपको अच्छे से पढ़ लेना है। निर्देश को पढ़ने के बाद आप लोग को आगे बढ़ना है। इसके बाद आप लोग को यहाँ पर होने वाला है, क्या पूछा है यहाँ पर, राज्य राजनीतिक दलों की को मान्यता देने वाले जो है कार्य करता है। तो राजनीतिक दल के मान्यता देने वाले को कार्य करता है। तो जो है प्यारे विद्यार्थियों, इसका राइट आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर आप लोग का निर्वाचन आयोग आप लोग का स नंबर हो जाएगा। इस प्रकार से आपका अगला है यहाँ पर, जनता और सरकार के बीच जो है एक कड़ी के रूप में कौन सा कार्य करता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सांसद। सांसद जो है एक जो है कड़ी के रूप में कार्य करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपका अगला है, लोकसभा की अधिकतम जो है सदस्य संख्या कितनी होती है। लोकसभा में जो अधिकतम सदस्य संख्या होते हैं उनकी जो है संख्या कितनी होती है, तो ये 542 हो जाएगी, राइट आंसर ऑप्शन नंबर ब। इस प्रकार से आपका अगला है, भारत यहाँ पर के जो है संघवाद में जो है नागरिक को कौन सी जो है नागरिकता प्रदान की जाती है। तो यहाँ पर ए राइट आंसर इसका हो जाएगा एक हरी, एक हरी राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपका अगला हो जाएगा, बुराक जो है हुसैन और ओ, ओमा राष्ट्रपति थे, तो वहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अमेरिका के, कहाँ के, अमेरिका के राष्ट्रपति थे। अगला हो जाएगा आप लोग का यहाँ पर क्या हो जाएगा प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ पर मानव अधिकार कब मनाया जाता है, क्या मानव अधिकार मनाया कब जाता है उसको बताना है। तो इसका राइट आंसर आप लोग का हो जाएगा कि आप लोग का 10 दिसंबर को, क्या 10 दिसंबर को मनाया जाता है। इसके बाद चलिए अगला देख लेते हैं। आप लोग को अगला आप लोग का छः अंक प्राप्त हो चुके, आप इतना पूरा जो है छः अंक का हो चुका। अब आपकी रिक्त स्थान चलिए देख लेते हैं, ये भी छः अंकों में पूछे जाने वाला है। तो यहाँ पर जो है पहला आप लोग को यहाँ पर भारतीय संविधान को खाली स्थान मौलिक अधिकार प्राप्त हुए थे, कितने? तो छः मौलिक अधिकार प्राप्त हुए थे। इस प्रकार से अगला आपका है रोजगार का जो है अधिकार खाली स्थान अधिकार के जो है के अंतर्गत आता है, तो शैक्षणिक, किसके? शैक्षणिक के अंतर्गत आता है। इस प्रकार से अगला है आपका उग्र जो है राष्ट्रवाद खाली स्थान जो है समर्थन है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अहिंसा। इस प्रकार से अगला है मतदान की न्यूनतम आयु खाली स्थान वर्ष है, तो जो है मतदान यानी कि आपको वोटिंग के लिए के आयु की निर्धारित आप लोग को टोटल जो है कि 18 वर्ष के अगर आप हैं तो आप वोट डाल सकते हैं, तो 18 वर्ष से शुरू है वही पूछा है, तो 18 वर्ष हो जाएगा। अगला है आपका यहाँ पर क्या है, चुनाव की स्थापना खाली स्थान वर्ष में हुई थी, जो कि चुनाव की स्थापना कब हुई थी आपकी, यानी कि विधानसभा में जो चुनाव का जो है स्थापना हुआ था वो कब हुआ था, तो उसको बताना है, तो हो जाएगा 1950 को। क्या 1950 को। अगला आपका यहाँ पर है राष्ट्रपति की राज्यसभा खाली स्थान सदस्यों में मनोनीत करता है, तो बारह लोग रहेंगे, तो यहाँ पर माननीय यहाँ पर मान्य हो जाएगा, ठीक ना, राष्ट्रपति की जो है राज्यसभा होगी। तो इस प्रकार से आपका सत्य सत्य चलिए देख लेते हैं, ये भी छः अंकों में पूछे जाने वाला है। कितने अंकों में? छः अंकों में। तो आप लोग का अगला क्या होने वाला है चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर आपका सत्य एवं असत्य है, तो यहाँ पर पहला आप लोग को देख लो, यहाँ पर पहला पूछा है भारत में जो है आध्यात्मिक जो है व्यवस्था है, तो ये आप लोग का असत्य हो जाएगा, असत्य। इस प्रकार से अगला है लोकसभा में भंग करने की शक्ति केवल राष्ट्रपति पति के पास है, तो ये आप लोग का सत्य हो जाएगा। इस प्रकार से अगला है राज्यसभा का कार्यकाल जो है कल पाँच वर्ष वर्षों का होता है, तो ये आप लोग का जो है हाँ पाँच वर्षों का होता है, तो ये सत्य हो जाएगा। इस प्रकार से आपका अगला है स्थानीय जो है शासन लोकतंत्र को मजबूत करता है, तो ये आप लोग का सत्य हो जाएगा। इस प्रकार से आपका अगला है भारतीय संविधान में अवसरों की जो है समानता नहीं है, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, आपका असत्य हो जाएगा।
अगला आपका जो है मौलिक अधिकार भाग तीन में है, तो ये आप लोग का गलत है, भाग तीन में नहीं है। इस प्रकार से आपका चलिए सही जोड़ी का मिलान हम लोग कर लेते हैं। आप लोग का सही जोड़ी आपका सात अंकों में पूछे जाने वाला है। कितने अंकों में? सात अंकों में। तो यहाँ पर है सही जोड़ी का मिलान कीजिए। तो यहाँ पर आपका पहला है अमेरिका। क्या है? अमेरिका। तो अमेरिका का क्या हो जाएगा आप लोग का यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? अध्यात्मक व्यवस्था अमेरिका का हो जाएगा। इसका इंग्लैंड दिया है, इंग्लैंड का हो जाएगा संसदीय व्यवस्था। एकात्मक जो है शासन, तो इसका क्या हो जाएगा? हिरोशिमा। इस प्रकार से अस्थाई पालिका, तो इसका हो जाएगा नौकरशाही। फिर हो जाएगा नीति निर्देशक तत्व, तो इसका क्या हो जाएगा यहाँ पर आयरलैंड। इस प्रकार से मौलिक अधिकार, तो मौलिक अधिकार का हो जाएगा अमेरिका। इस प्रकार से आपका अगला है संसदीय शासन व्यवस्था, तो इसका हो जाएगा ब्रिटेन। इस प्रकार से आपका जो है सही जोड़ी भी कंप्लीट हो चुका। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो और अच्छे से पूरा का पूरा तैयार करो। क्या करो? तैयार करो। अब आपकी एक शब्द एक वाक्य की बारी आई है, चलिए उसको भी देख लेते हैं अच्छे से और समझ लेते हैं। तो आप लोग का यहाँ पर रहेगा सात अंक का, ये भी आप लोग का एक शब्द एक वाक्य में सात अंकों में पूछे जाने वाला है। तो आप लोग का यहाँ पर पहला यहाँ पर पूछा है, मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन में जोड़ा गया है? जो कि मौलिक कर्तव्य है वो किस संविधान संशोधन में जोड़ा गया है? तो यहाँ पर बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया है। किसमें? बयालीसवें। तो इसका बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम जो है, संशोधन अधिनियम 1946। आपका अगला यहाँ पर रहेगा सांस्कृतिक अधिकार हमें किससे प्राप्त होते हैं? तो ए प्रकृति से। किससे? प्रकृति के। इस प्रकार से आपका अगला है अरस्तु के अनुसार राज्य के कार्यों के भाग लेने वाले को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर कहते हैं नागरिक। क्या कहते हैं? इस प्रकार से आपका अगला है नागरिकता प्राप्त करने वाले विधियों के नाम। तो यहाँ पर आपका जन्म वंश और अगला हो जाएगा यहाँ पर पंजीकरण।
अगला हो जाएगा देशीकरण, देशीकरण का हो जाएगा देश में। अगला आपका है यहाँ पर संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो ये आपका हो जाएगा राइट आंसर क्या हो जाएगा 9 दिसंबर 1946 को। अगला निर्वाचन घोषणा पत्र कौन जारी करता है? तो ये आपका हो जाएगा भारत निर्वाचन आयोग। आपका अगला अस्थायी कार्यपालिका किसे कहते हैं? तो इसको आपको स्वयं से लगा लेनी है, अगर नहीं बनेगा तो हम आप लोग को कमेंट करना, वहाँ पर प्रोवाइड कर, कर देंगे। टेलीग्राम में जाकर ज्वाइन हो जाइए। तो इस प्रकार से आपके जो है पूरे के पूरे ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो चुके हैं। अब बारी आती है आपकी क्वेश्चन और आंसर की पूरा फुल सॉल्यूशन के साथ, तो उसको नेक्स्ट पार्ट में आप लोग को कंप्लीट दिखाएंगे करके और आपके साथ भी तो पूरा आपको पूरा देंगे आप लोग को नेक्स्ट पार्ट में। तो आप लोग को नेक्स्ट पार्ट के लिए बने रहिएगा, कमेंट जो है उसको कीजिएगा अगर चाहिए तो आप लोग को। तो आप TOPPERSMARTSTUDY में जाके वहाँ पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और किसी भी प्लेटफॉर्म पर जो है सर्च करना तो वहाँ पर मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर ज्वाइन हो जाइए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट को लेकर, तब तक के लिए जय हिंद।